चीजी चिकन फ्रिटर, आप इसे चीजी चिकन पकोड़ा भी कह सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार, स्नाक्स है यह, आप इसे जरूर ट्राइ करें, और इसे बनाना भी बहुत आसान है, नमस्कार दोस्तों, यमी इंडियास किचन में आपका स्वागत है, रेसिपी शुरू करने से पहले आप से निवेदन है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप उसे सब्सक्राइब कर लें, और साथ लगे बेल बटन को भी दबाएं, जिससे की हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे, अगर आ से देख सकते हैं, हमने यहां पे लिया है एक मीडियम साइज का प्याज जिसे की बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्चें जिसे की बारीक काट लिया है, एक बड़ा चम्मच बेसन और एक बड़ा चम्मच कॉन फ्लार, आधा कप मोजरिला चीज, आधा चोटा चम्मच नमक या स्वात के अनुसार, एक चोथाई छोटा चम्मच गरम मसाला, एक चोथाई छोटा चम्मच खुर्दरवा पिसा हुआ काले मिर्च, एक बड़ा चम्मच कटी हुई हरी धनिया, 300 ग्राम बोल्लेस चिकन, जिसे कि हमने छोटे-छोटे क्यूप्स में काट लिये हैं, और हमें चाहिए कुकिंग ओल, और साथ में हमने दो अंडे भी ले लिये हैं, तो चलिए सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं, इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है, उस चीज, कटी हुई धनिया पत्ती, इसमें हम डाल लेंगे अंडे तोड़कर, इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, अगर आप चाहें तो इसमें मायनीज भी डाल सकते हैं, और कोई मसाला अगर आपको पसंद है तो आप इसको वो भी आड़ कर सकते हैं, लेकिन इतने मसाले में यह बहुत ही अच्छा बनता है, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही मज़िदार बनता है, इसे बनाना बहुत ही आसान है, यह अच्छे से मिक्स हो गया है भी, इसे अब हम फ्रिज में तीन से चार गहंटे के लिए मैरनेट होने के लिए रख देंगे, अगर से आपके पास टाइम है तो आप इसे Overnight मेरिनेत करें इसे मैं रात बर मेरेनेत करने वाला हूं दो एसे फिल्म लगा कर इसे हम रख देंगे रात भर के लिए चिकिन को मैंने रात भर के लिए मेरेन्य होने के लिए छोड़ दिया था फ्रीज इसको एक बार खोल लेते हैं, इसको एक बार चला लेंगे, देखे बहुत अच्छे से मैरिनेट हो गया है, अब हम इसे स्पून के मदद से इस तरह सहसे उठाएंगे, और फ्राइंग पैन में डालके से हम फ्राइ कर लेंगे, चलिए इसको फ्राइ करने चलते हैं, इसे फ्र इसे अच्छे से फैला लेंगे, हर तरफ, अब हम इस मिक्स्चर को स्पून में, एक बड़े चम्मच में इस तरह से ले लेंगे, और इसे हम ऐसे इसमें डाल देंगे, उपर से फिर से हम थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, जिसे कि ये इस तरह के शेप में आ जाए, ऐसे ही हम बाकी मिक्स्चर को भी रख लेंगे, और इसे मध्या माच में पकने देंगे, दो से तीन मिनट के लिए, लगभग एक मिनट हो गया, ऐसे पकते हुए, अब हम इसे पलट लेंगे, और इसे धीमी आच में पकने देंगे, दो से तीन मिनट के लिए, धीमी आच में लगभग हमने इसे तीन मिनट के लिए, अब एक बार चेक कर लेते हैं, इसे भी पलट लेंगे, यह अच्छे से पक जाए, तब तक हम इसे पका लेंगे, यह चिकन को हमने बहुत छोटे टुकडो में काटा है, तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम ने लगेगा, दो-तिन मिनट के लिए और पका लेते हैं इसे, तीन मिनट और हो गया इसे पकाते हुए, एक बाद चेक कर लेते हैं, यह अच्छे से पक गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे, ऐसे ही हम बाकी बचे चिकन को भी फ्राई कर लेंगे, इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे, यह लिजए हमारे बाकी चिकन भी बन गये हैं, इसे भी हम निकाल लेंगे अभी, यह लिजए हमारा चीजी चिकन फ्रिटर बन के तयार हो गया है, आप इसका लुफ उठाइए, आप हमें शोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केर, बाइबाइ, एपी कुकिंग, थांक्स फवाचिए.